नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम silicon control rectifier means thyristor के डिफरेंट डिफरेंट माउंटिंग टेक्निक्स के बारे में बात करेंगे। पिछले वीडियो से आप जब कोरिलेट करेंगे तो आप समझेंगे कि कैसे Thyristor को हीट से बचाने के लिए, एक्सेसिव हीट से सेव करने के लिए हमें उसके टॉप पे डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिज्म यूज करके, बॉटम पे डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिज्म यूज करके हीट सिंक को माउंट करना पड़ता है। तो आइए सबसे पहले हम समझते हैं कि सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर के हीट सिंक माउंटिंग के मेथड्स क्या-क्या हैं। मींस सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर के माउंटिंग मेथड्स क्या-क्या हैं। इन दोनों टर्मिनोलॉजी को आप कोरिलेट कर सकते हैं और इनका आंसर एक ही होगा। तो सबसे पहले हम डिफरेंट माउंटिंग टेक्निक्स की बात करते हैं। तो जो फर्स्ट माउंटिंग है जिसको हम बोलते हैं लीड माउंटिंग, हम आगे डिटेल में एक एक माउंटिंग के बारे में समझेंगे बच्चों। सेकेंड माउंटिंग को हम बोलते हैं स्टड माउंटिंग। थर्ड माउंटिंग को हम नट बोल्ट या बोल्ट माउंटिंग के नाम से जानते हैं। सिमिलरली जो अगला माउंटिंग है वो सेम वैसे ही कोरिलेट होता है जैसे हम किसी चीज को हॉट करके चिपकाते हैं, जैसे आप कपड़े को प्रेस करवाते हैं और इसीलिए इसको हम बोलते हैं प्रेस फिट माउंटिंग। लास्ट जो माउंटिंग है बच्चों वो press stick mounting, disc mounting या फिर हॉकी पैक माउंटिंग है। इनके अलग अलग टर्मिनोलॉजीज है, नाम है, एक दो और माउंटिंग्स है जिसके बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे। हम सबसे पहले समझते हैं लीड माउंटिंग। बच्चों नाम से ही समझ में आ रहा है लीड। लीड का मतलब हम सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर के जो मेरी हाउसिंग होती है, जो उसकी बॉडी होती है, उस बॉडी के ऊपर एक हीट रेडिएटर हम लगाते हैं जो उसकी हीट को एब्जॉर्ब करता है और बाहर रेडिएट करके निकाल देता है। इस डिवाइस के अंदर बच्चों हमें हीट जिंक अरेंजमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो ये नॉर्मल थायरिस्टर्स के रेटिंग को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज होता है और खास करके ये उस रेटिंग के Thyristor में यूज होगा जहां पे करंट रेटिंग कम है। अगर मैं कैलकुलेशन यानी डेटा के फॉर्म में आपको बताऊं तो करंट रेटिंग लोअर है, लाइक वन टू टू एम्पियर या फ्यू एम्पियर। अब बच्चों इससे स्टैंडर्ड माउंटिंग की बात करते हैं जो इससे बेटर करंट रेटिंग को अब्जॉर्ब करता है, मॉडरेट करता है, और वो है स्टड माउंटिंग। आपको याद होगा स्टार्टिंग में जब हम सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर का कंस्ट्रक्शन डिस्कस कर रहे थे तो हमने बोला था कि सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के टॉप पे हम स्टड में हीट सिंक लगाते हैं और इसी को बोलते हैं स्टड माउंटिंग। मींस हम उसी स्टड के ऊपर हीट सिंक को स्क्रू कर देते हैं, कस देते हैं और उसी रीजन से हम इसको बोलते हैं स्टड माउंटिंग। इसके अंदर जो लीड माउंटिंग है उससे बेटर हीट हैंडलिंग कैपेसिटी है।
अब इस स्टड माउंटिंग को अगर और एनहेंस करें तो हम बोलेंगे इसको, इसके नेक्स्ट टाइप के माउंटिंग को बोल्ट डाउन माउंटिंग, जिसमें हम नट बोल्ट के थ्रू हीट सिंक को सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर पे फिक्स करते हैं। नॉर्मली हम ये वहां करते हैं जहां पे रेटिंग नॉर्मली स्मॉल हो या मीडियम रेटिंग हो, बहुत हाई रेटिंग के लिए हम इसको प्रीफर नहीं करते। लेकिन अगला जो माउंटिंग है जिसको हम प्रेस फिट माउंटिंग बोलते हैं बच्चों, प्रेस फिट माउंटिंग में हम सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर को हम एग्जैक्टली एक हीट सिंक में यानी एक, एक केस के अंदर रखते हैं, एक केस के अंदर माउंट करते हैं, मेटालिक ब्लॉक के अंदर माउंट करते हैं और ये normally high heating, high current rating, high current rating silicon control rectifier के लिए हम यूज करते हैं। सिमिलरली बच्चों जो प्रेस पैक माउंटिंग होता है, प्रेस पैक माउंटिंग में सेम वैसा ही समझिए कि सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के हम टॉप या बॉटम या फिर दोनों के अंदर हम हीट सिंक लगाते हैं, तो दोनों हीट सिंक के बीच में मेरा सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर सैंडविच होता है और इसीलिए इसको हम पैक फिट माउंटिंग के नाम से जानते हैं। तो बच्चों इस तरीके से हम सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के सेफ्टी के लिए हीट सिंक को माउंट करते हैं, कभी टॉप में माउंट करते हैं, कभी बॉटम पे माउंट करते हैं और कभी हीट सिंक, दोनों हीट सिंक के बीच में अपने सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर को माउंट करते हैं। हो सकता है प्रैक्टिकल एग्जांपल में अगर आपने कहीं देखा होगा सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर को तो केस के बॉडी के अंदर देखा होगा, तो वो हाई रेटिंग कंडीशन में हम उसको बॉडी के अंदर माउंट करते हैं। That's all about this video, thank you so much.